इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे the sixty के आज के सेकेंड मैच के बारे में। दोस्तों यह मैच गुआना अमेजन वॉरियर्स और बारबाडोस रॉयल्स के बीच खेला जाएगा। बता दूं दोस्तों यह मैच रात को 10 बजे से स्टार्ट होगा और इस मैच से रिलेटेड दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बेहतरीन प्लेयर स्टैट्स बता रहा हूं और दोस्तों मैंने एक आपको बेहतरीन कॉम्बिनेशन भी बताया है। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, उस कॉम्बिनेशन में दोस्तों कोई भी चेंजेज हो जाता है दोस्तों टॉस के बाद, तो दोस्तों आप लोग टेंशन मत लेना। बस दोस्तों आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई भी चेंजेज होगा मैं फाइनल टीम दोस्तों स्मॉल लीग का, और यदि दोस्तों मैं तीन से चार इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन बनाता हूं तो दोस्तों वो भी मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा इस मैच से रिलेटेड। और दोस्तों यदि आप नए हो तो एक और काम आप जरूर कर देना, आप दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच से रिलेटेड मैच डिटेल के बारे में। दोस्तों मैच डिटेल में सबसे पहले जान लो आज का पिच कैसा रहेगा। तो दोस्तों बैलेंस विकेट रहेगा, that means यहाँ पे बैट्समैन और साथ ही साथ फास्ट बॉलर को मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगी। लेकिन दोस्तों एक और बात बता दूं, यहाँ पे दोस्तों स्पिनर को भी बहुत हेल्प मिलता है, लेकिन दोस्तों क्योंकि यह सेकेंड गेम है इस पिच पे दोस्तों, इसलिए उतना ज़्यादा हेल्प नहीं मिलेगा स्पिनर को। लेकिन दोस्तों स्पिनर जो इंपॉर्टेंट स्पिनर है, जो विकेट टेकर स्पिनर है, तो उनको दोस्तों आप अपने टीम में रख सकते हो। मैं आगे दोस्तों आपको कॉम्बिनेशन में बताऊंगा कौन से स्पिनर दोस्तों इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एवरेज स्कोर का दोस्तों बात कर ले तो दोस्तों 95 और 150 के बीच में दोस्तों एवरेज स्कोर रह सकता है। बात करें दोस्तों दोनों टीमों का कैसा परफॉर्मेंस रहा है अभी तक दोस्तों टूर्नामेंट में, तो बता दूं दोस्तों GUY ने अभी तक दोस्तों दो मैच खेले, एक मैच इन्होंने दोस्तों विन किया और एक मैच दोस्तों इन्होंने लॉस किया है। वहीं दोस्तों BR का बात करें तो इन्होंने भी दोस्तों सेम दो मैच खेले, एक मैच विन किए और दोस्तों एक मैच लॉस किए हैं। साथ ही साथ दोस्तों बता दो इस टूर्नामेंट में अभी तक दोस्तों छः मैच हुए हैं, ठीक ना। और दोस्तों तीन मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया और दोस्तों तीन मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि जो टीम बैटिंग फर्स्ट कर रही है उसको ज़्यादा फेवर ग्राउंड कर रहा है, ठीक ना। आप लोग कॉम्बिनेशन बनाने से मैं टेंशन फ्री होके कॉम्बिनेशन बनाना। बस एक बात का दोस्तों ध्यान रखना, क्योंकि देखो दोनों टीम दोस्तों बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है और बहुत ज़्यादा दोस्तों कमज़ोर भी नहीं है, इसलिए ये मैच में दोस्तों सेफ रहेगा कि आप छः पाँच का कॉम्बिनेशन बनाना। यदि आप दो कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो एक में दोस्तों आप GUY को फेवर कर लेना और एक में दोस्तों आप BR को फेवर करके बनाना। ये दोस्तों बहुत ही बेटर रहेगा इस मैच में। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके पास दो ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन तो दोस्तों शाही होप का हो गया और नीचे दोस्तों एच कार्लसन। शाही होप दोस्तों आपको ओपनिंग में नजर आएंगे। इस टूर्नामेंट में दोस्तों फर्स्ट मैच में इन्होंने 19 रन स्कोर किए, सेकेंड मैच में दोस्तों एक ही रन स्कोर कर पाए। देखो स्टिल दोस्तों इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, तो आप दोस्तों इन्हें ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। दोस्तों अभी के लिए मैं इन्हें दोस्तों स्मॉल लीग टीम में नहीं रख रहा हूँ, लेकिन दोस्तों मैं मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करूंगा। रीजन क्या है दोस्तों स्मॉल लीग में हटाने का, तो दोस्तों बता दूं, देखो साई होप बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, लेकिन दोस्तों दस सिक्सटी के प्लेयर नहीं है। दस ओवर दोस्तों वाले ये प्लेयर नहीं है। फिफ्टी ओवर ट्वेंटी ओवर दोस्तों टेस्ट काफ़ी अच्छा खेलते हैं, लेकिन दोस्तों दस ओवर वाले मैच में पावर हिटर चाहिए और शाही होप दोस्तों क्लासिक खिलाड़ी है, तो यही कारण है दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। बट दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। नीचे से दोस्तों मैं एच कार्लसन के साथ जा रहा हूँ, बहुत ही अच्छे बैट्समैन हैं दोस्तों। और एक और इनके साथ प्लस पॉइंट क्या है दोस्तों, ये इंटरनेशनल मैच में तो फोर राउंड और फाइव राउंड दोस्तों बैटिंग करने आते थे, लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में बता दूं तो ये फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ जा रहे हैं, इसलिए दोस्तों और इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं। इन्होंने फर्स्ट मैच में बहुत ही उतना खास स्कोर नहीं किए थे, आठ ही रन स्कोर कर पाए थे, लेकिन दोस्तों सेकेंड मैच में इन्होंने पच्चीस रन का पारी खेला और साथ ही साथ दोस्तों विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, आपको कैचिंग से भी पॉइंट दे देते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं दोस्तों। आप इन्हें अपने स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। डी थॉमस को दोस्तों आप ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में ड्रॉप करना, क्योंकि देखो ये बैट्समैन सेवन राउंड पे बैटिंग करने आता है, दस ओवर का दोस्तों मैच है और कोई सेवन राउंड पे बैटिंग करने आएगा तो उसको मैक्सिमम कितना बॉल मिलेगा खेलने के लिए, यही कारण है दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। बात कर ले दोस्तों बैटिंग सेक्शन से, तो हिटमायर मस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों खिलाड़ी है, अभी तक इस टूर्नामेंट में कुछ खास नहीं किए हैं। देख लो आप फर्स्ट मैच में तेरह रन स्कोर किए और सेकेंड मैच में दो रन स्कोर किए, लेकिन हिटमायर दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है और काफ़ी अच्छे बैट्समैन है, तो आप इन्हें अपने कॉम्बिनेशन में जरूर ट्राई करना दोस्तों। अभी तक परफॉर्म नहीं किए बट खिलाड़ी काफ़ी अच्छे हैं। नीचे से पी स्टीलिंग दोस्तों देखो अभी तो ये द हंड्रेड खेल रहे हैं, इसलिए अभी के लिए दोस्तों आप पी स्टीलिंग को ड्रॉप करके ही चलना। आर कॉनबेल को दोस्तों जरूर ट्राई करना दोस्तों, बहुत ही मस्त खिलाड़ी है, ओपनिंग कर रहा है और साथ ही साथ दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कर रहा है। आप इनका परफॉर्मेंस देख लो तो फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने एक रन स्कोर किए, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे, विकेट नहीं मिला था। बट सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने 25 रन स्कोर किया, फिर से दोस्तों इन्होंने दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए बट दोस्तों विकेट नहीं मिला। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं ये ज़्यादा रन भी नहीं खाते हैं, तो ये बात का ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी हाई है, आप जरूर इन्हें ट्राई कर सकते हो। दोस्तों आपको सी अंग्रम दिख रहा है दोस्तों, मैं इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ क्योंकि देखो इनका बैटिंग ऑर्डर मुझे काफ़ी नीचे लग रहा है। थर्ड राउंड पे दोस्तों ये बैटिंग करने आ रहे हैं और इस टूर्नामेंट में मात्र दोस्तों दो रन ही स्कोर कर पाए दो मैच में, यही कारण है दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। बट दोस्तों आप ग्रैंड लीग मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। नीचे से दोस्तों एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर बता देता हूँ, यदि आज के मैच में दोस्तों ब्लैकवुड खेलते हैं तो बहुत ही दोस्तों ये हार्ड हिटर बैट्समैन है, ठीक ना। अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है टूर्नामेंट में, लेकिन खिलाड़ी काफ़ी ज़बरदस्त है और रिसेंटली दोस्तों इन्होंने इन्होंने डोमेस्टिक में टी ट्वेंटी में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किए हैं, तो यदि खेलते हैं तो जरूर ट्राई कर लेना अपने कॉम्बिनेशन में। के माइंस दोस्तों एक ही मैच खेले थे और लास्ट मैच में दोस्तों ये चोटिल हो गए थे, इसलिए दोस्तों लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। देखते हैं आज के मैच में ये खेलते हैं कि नहीं खेलेंगे तो दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर लेना, क्योंकि देखो ये बॉलिंग बैटिंग दोनों कराता है। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग नहीं कराया था क्योंकि दोस्तों देखो मैच स्टार्ट होने से पहले ये फुल्ली हंड्रेड परसेंट फिट नहीं थे, तो मुझे जैसा लगता है यही कारण था ये बॉलिंग नहीं कराए थे।
और देखो आज के मैच खेलते हैं तो मैं आपको बता दूंगा कि इन्हें अपनी टीम में रखना है कि नहीं रखना है, क्योंकि देखो लाइनअप आने के बाद ये कंप्लीट मालूम हो जाएगा कि बीआर आज कितने बॉलर्स के साथ जा रही है। यदि दोस्तों पांच बॉलर के साथ जा रही होगी तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक से दो ओवर आपको कराते हुए दिख सकते हैं। तो टॉस इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो टॉस के बाद आप चेक कर लेना कि मैंने आपको टेलीग्राम पे क्या फाइनल टीम प्रोवाइड किया है। बात कर ले दोस्तों नीचे से तो मस्ट इंपॉर्टेंट पिक दोस्तों एस टेक्टर, बहुत ही शानदार फॉर्म में दोस्तों ये बंदा चल रहा है। आयरलैंड का दोस्तों ये खिलाड़ी है और बता दो दोस्तों इस टूर्नामेंट में सेकेंड राउंड बैटिंग करने आ जाता है दोस्तों, that means maximum chance है इसे मैक्सिमम बॉल मिल सकती है और बड़ा स्कोर कर सकता है। आप इस टूर्नामेंट में ही देख लो तो फर्स्ट मैच में सोलह रन स्कोर किए थे और सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने पैंतीस रन का बहुत ही शानदार इनिंग खेली थी। और जो दोस्तों ये आउट हुए थे दोस्तों बता दूं बहुत ही शानदार दोस्तों पॉवेल ने कैच किया था बाउंड्री पे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है दोस्तों, हार्ड हिटर बैट्समैन है, सिक्स मारने के लिए दोस्तों ये जाने जाते हैं। तो ये बात का ध्यान रखना, आप इन्हें अपने कॉम्बिनेशन में जरूर ट्राई करना। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों क्या है इनका दोस्तों रिसेंट फॉर्म मुझे बहुत ही शानदार लगा है। इन्होंने दोस्तों इंडिया के अगेंस्ट स्कोर किया, वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट दोस्तों इन्होंने स्कोर किया, इंग्लैंड के दोस्तों अगेंस्ट इन्होंने स्कोर किया, सभी दोस्तों मेन टीमों के अगेंस्ट दोस्तों इन्होंने स्कोर किया है। तो दोस्तों खिलाड़ी में दम है तभी दोस्तों ये सब टीम के अगेंस्ट स्कोर कर रही है। तो रख लेना अपने टीम में दोस्तों। और जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो यदि दोस्तों बीआर की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो। जैसे दोस्तों जे चंबल अभी तक दोस्तों एक भी मैच नहीं खेले टूर्नामेंट में दोस्तों, खेलते तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, क्योंकि देखो एटलीस्ट इनका टी ट्वेंटी में डोमेस्टिक में उतना खास रिकॉर्ड नहीं रहा है जो इन्होंने रिसेंट पाँच मैच खेला है, ठीक ना। अभी के लिए दोस्तों आप जी हेमराज को स्मॉल लीग में दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो, सिलेक्शन परसेंटेज सत्तर का है। मैं दोस्तों इन्हें मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई करूंगा और इसका रीजन क्या है दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म। आप इनका रिसेंट दो मैचों का परफॉर्मेंस देखो इस टूर्नामेंट में, तो फर्स्ट मैच में अठारह रन स्कोर किए और सेकंड मैच में पाँच ही रन स्कोर किए हैं। तो दोस्तों यही कारण से मैं दोस्तों इन्हें स्मॉल लीग में ड्रॉप कर रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मुझे ऑलराउंडर सेक्शन से चार प्लेयर लेना है जो बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। यदि आप बैटिंग सेक्शन से ही चार प्लेयर ले लोगे तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में ऑलराउंडर सेक्शन से आपको तीन ही ऑप्शन को पिक करना होगा। तो दोस्तों यही कारण है कि मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ, बट दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि देखो ये ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे, तो ये बात का ध्यान रखना। नीचे दोस्तों टी बिशु फर्स्ट मैच तो खेले थे, लेकिन दोस्तों बता दूं बैटिंग भी नहीं किए ना दोस्तों इन्होंने बॉलिंग किया। और बता दूं मुझे भी नहीं लगता ये बैटिंग करेंगे। यदि दोस्तों बीआर की टीम का बहुत ज़्यादा विकेट स्टार्टिंग में गिर जाता है तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों आप इन्हें जीएल में ट्राई कर लेना। यदि आप जीएल में ऐसा कॉम्बिनेशन बना रहे हो जिसमें आप दोस्तों बीआर के स्टार्टिंग प्लेयर को ड्रॉप कर रहे हो, तब आप टी बिशु को ट्राई कर सकते हो अपने कॉम्बिनेशन में। बात कर ले दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से, जे होल्डर दोस्तों मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, इंटरनेशनल खिलाड़ी है दोस्तों, काफ़ी अच्छा दोस्तों ये रिकॉर्ड रखता है टी ट्वेंटी में और फर्स्ट मैच में ही देख लो तो काफ़ी अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस किया। अभी ज़्यादा मैच दोस्तों इन्होंने नहीं खेला है, एक ही मैच खेले हैं और उसमें दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराए हैं और साथ ही साथ दोस्तों ग्यारह रन स्कोर किए हैं और एक विकेट भी लिए है। और दोस्तों बता दूं ये डेथ ओवर में बॉलिंग कराते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ड्रॉप मत करना, कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो क्योंकि देखो इंटरनेशनल क्रिकेट में ये छः से सेवन राउंड बैटिंग करने आता था, लेकिन दोस्तों टी टेन में ऐसा नहीं है, ये आपको थर्ड राउंड ही बैटिंग करने आ जाएगा, तो आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। नीचे से ओडेन स्मिथ दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के मस्ट इंपॉर्टेंट पिक, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराते हैं दोस्तों, डेथ में बॉलिंग कराएंगे और साथ ही साथ दोस्तों इस टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं बॉलिंग बैटिंग दोनों से, तो आप डेफिनेटली इन्हें ट्राई कर लेना। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने छत्तीस रन स्कोर किया बैटिंग से और एक विकेट लिए थे। सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने बहुत ही शानदार तो बैटिंग नहीं कर पाए थे, आठ ही रन पे आउट हो गए थे, लेकिन दोस्तों स्टिल बॉलिंग से इन्होंने दो विकेट आपको दिया था। और बता दूं दोस्तों ये मेनली डेथ में बॉलिंग कराते हैं और दोस्तों दो बॉलर डेथ में बॉलिंग कराता है टी टेन में मैक्सिमम चांस है कि मैक्सिमम विकेट दोस्तों उसी को मिलेगा, तो ये बात का ध्यान रखना, कॉम्बिनेशन में जरूर ट्राई करना और कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। नीचे से दोस्तों बात करें आर साइफर, दोस्तों देखो चौबीस परसेंट सिलेक्शन है, खिलाड़ी दोस्तों बहुत ज़बरदस्त है। दोस्तों बता दूं ये आपको एस स्मिथ के साथ डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। और दोस्तों जानते हो इन्हें दोस्तों टूर्नामेंट में विकेट क्यों नहीं मिला है, यदि आप मैच देखोगे तो आपको मालूम होगा कि दोस्तों ये ज़्यादा स्कोर नहीं दे रहे थे, ये दोस्तों बॉलिंग आते थे दस से बारह रन दोस्तों स्कोर देते थे। बैट्समैन टी टेन है दोस्तों, दस से बारह रन में तो कुछ होता नहीं है, बैट्समैन बीस रन पच्चीस रन पंद्रह रन ऐसे चाहता है। और वहीं दोस्तों बात करें ओडेन स्मिथ जस्ट इनके एक ओवर बाद आते थे और उनके दोस्तों बैट्समैन मारने जाती थी और उन्हें विकेट मिल जाता था। काफ़ी अच्छे बॉलर है दोस्तों, यही मैं कहना चाहूँगा, आप ट्राई कर लेना। और साथ ही साथ मस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों ये बैटिंग से भी स्कोर कर लेता है, बहुत ही दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो जरूर ट्राई कर सकते हो। रिसेंटली दोस्तों आपने यदि इंडिया वाला मैच देखा होगा तो आपको ध्यान होगा आर सैफर्ड ने दोस्तों दो तीन बहुत ही शानदार इनिंग खेली थी, तो यही रीजन था दोस्तों कि मैं इन्हें अपने कॉम्बिनेशन में अभी के लिए ट्राई कर रहा हूँ। नीचे से दोस्तों सी बिशप काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, रिसेंट फॉर्म बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है दोस्तों इनका। टूर्नामेंट का आप देख लो परफॉर्मेंस, तो फर्स्ट मैच में दोस्तों बयालीस रन स्कोर किए, एक विकेट लिए। सेकेंड मैच में भी दोस्तों इन्होंने बहुत ही अच्छा बैटिंग किया, तैंतीस रन स्कोर किए और साथ ही साथ दोस्तों फिर से एक विकेट लिए। और सभी मैच में दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कर रहे हैं, तो काफ़ी शानदार ऑप्शन है दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के, आप दोस्तों इन्हें सभी कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो। और एक और दोस्तों बड़ा रीजन है, ये दोस्तों डेथ में बॉलिंग कराते हैं और दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं, तो आप समझ सकते हो कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नीचे से दोस्तों देखो के पावेल को आप दोस्तों मिनी जीएल में जरूर ट्राई करना जे ग्रेविस के साथ। दोस्तों बता दूं ग्रेविस आपको ओपनिंग में नजर आएगा बीआर के तरफ से, अभी ज़्यादा मैच नहीं खेले, एक ही मैच खेले, नौ रन स्कोर किए। वहीं दोस्तों के पावेल बहुत ही अच्छा दोस्तों बैट्समैन है, साथ ही साथ दोस्तों बॉलर भी है, विकेट टेकर दोस्तों बॉलर है। इंटरनेशनल में दोस्तों इन्होंने काफ़ी विकेट लिए है अपने स्लो बॉल से, और टी टेन में दोस्तों स्लो बॉल काफ़ी हेल्प होता है, तो मिनी जीएल में दोस्तों ट्राई कर लेना, आपके लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकते हैं। बात कर ले दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से, तो दोस्तों देखो मकाऊ अभी तक एक भी मैच नहीं खेले हैं, यदि दोस्तों खेलते तो डायरेक्ट आपके कॉम्बिनेशन में आना चाहिए, ये बात का ध्यान रखना। और इन्हें आप दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन भी ten member mini GL grand league में कर सकते हो, ठीक ना, ये बात का ध्यान रखिएगा आप लोग। नीचे से बात कर ले दोस्तों तो कि देखो भी पावनेल उतने खास मुझे नहीं दिखे इस टूर्नामेंट में, स्टिल दोस्तों इन्होंने परफॉर्मेंस ठीक ठाक किया है।
दो मैच खेले, फर्स्ट मैच में इन्होंने एक विकेट लिया, सेकेंड मैच में दोस्तों विकेट लेस गए थे। तो यही रीजन है दोस्तों, एटलीस्ट अभी के लिए तो मैं दोस्तों इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। नीचे से आर बेटन को ट्राई कर रहा हूँ दोस्तों। ये दोनों मैच में एक एक विकेट लिए, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराते हैं। डेथ में दोस्तों ये बॉलिंग कराते हुए आपको दिख जाएंगे, इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ड्रॉप मत करना। नीचे से बात कर ले दोस्तों ओडेन थॉमस, इंटरनेशनल दोस्तों बॉलर है, ठीक ना। आप सिलेक्शन परसेंटेज ही देख लो 82 का है। परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं किए, फर्स्ट मैच में विकेट लिए, सेकंड मैच में दोस्तों इन्हें विकेट नहीं मिला, बट खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, आप ट्राई कर सकते हो। नीचे से दोस्तों आपके पास दो तीन ऑप्शन है, लेकिन आप सभी को नहीं ट्राई कर सकते हो, क्योंकि आप देख सकते हो हम लोगों ने दस प्लेयर को अपनी टीम में रख लिया। मैं पहले ऑप्शन बता देता हूँ। एन यंग दोस्तों इनका परफॉर्मेंस देखो तो दो मैच खेले, एक विकेट लिए है और डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं। एच वाल्स दोस्तों स्पिनर को विकेट मिलता है और दोस्तों बता दूं हेडन वाल्स बहुत ही अच्छे लेग स्पिनर बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, आप इन्हें अपने कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो। नीचे से दोस्तों और एक्स्ट्रा बात करें तो दोस्तों बता दूं सैमुअल खेल दोस्तों बहुत ही अच्छे बॉलर है, टूर्नामेंट में बहुत ज़्यादा अभी मैच नहीं खेले, एक ही मैच खेले दोस्तों, और एक मैच में दोस्तों इन्होंने आपको तैंतालीस से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। और बता दूं दोस्तों इनको यदि बैटिंग दे दो तो ये बैटिंग से भी स्कोर कर सकते हैं। तो मेरे लिए दोस्तों मस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर ये हो जाते हैं। यदि आप दोस्तों किसी और को ट्राई करना चाहते हो तो दोस्तों आप लोग फ्री हो, आप जरूर ट्राई करना। और ऐसा करना ना, एन यंग और एच वास दोस्तों दोनों को एक कॉम्बिनेशन में ट्राई मत करना, डिफरेंट डिफरेंट दोस्तों कॉम्बिनेशन में ट्राई कर लेना, एच में एन यंग को और एक में दोस्तों एच वाल्स को, ठीक ना। नीचे दोस्तों एक और ऑप्शन बता देता हूँ, जे बिशप दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छे स्पिनर है, लेकिन मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप इन्हें मिनी जीएल में ट्राई करना हो तो कर लेना, ठीक ना। वहीं बात कर ले दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन, तो दोस्तों सी बोस मेरे कैप्टन होंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों ओ स्मिथ। आप दोस्तों इसका रिवर्स भी कर सकते हो, Odean Smith captain vice captain C Bose भी कर सकते हो दोस्तों। ये मेनली आप दो मेंबर और तीन मेंबर में यूज करना। आप दोस्तों चार और पाँच मेंबर में दोस्तों आप होल्डर को भी कर सकते हो, काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे आपके लिए। दोस्तों ग्रैंडली का बात कर ले तो दोस्तों आर साइफर को जरूर कर सकते हो, रिक्सी रहेगा लेकिन खिलाड़ी बहुत ही ज़बरदस्त है। ऊपर से आर कॉनबेल को दोस्तों आप मिनी जीएल में भी कर सकते हो, ठीक ना। और हिट मायर को भी दोस्तों आप मिनी जीएल ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और अभी के लिए दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो। इसमें कोई भी चेंजेस होगा दोस्तों तो टॉस के बाद मैं आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों कर लेना, लिंक आपको टेलीग्राम चैनल का नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। और अभी तक दोस्तों आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।